तो गाइस यार गियोवे चल रहा है और जाके आप लोग डिस्क्रिप्शन में दो लिंक होंगे उनमें चेक आउट कर लीजिए दिस्क्रिप्शन में दोनों लिंक में जाके पाइस्पेट कर लीजिए और सारे चैनल को सब्सक्राइब करना यार बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है हेलो गाइस वेलकम तो दे ब्रेंड अपसोड फेलेक्ट्रो आईजार तो गाइस आज चुके हैं एक और क्लेश अफ क्लैन की वीडियो में और आज की इस वाली वीडियो में मैं दो चीज बताने वाला हूँ गाइस एक तो एक क्लैन के बारे में बताऊंगा जिसमें एक ही बंदे ने अपने बहुत सारे टाउनौल एट के अकाउंट से पुशिंग किया है और वो भी बहुत ही तगड़ा पुशिंग किया है दूसरी चीज मैं यहाप एक टाउनल 8 की पुशिंग आर्मी के बारे में बताने वाला हूँ जिससे आप लोग TH8 होके TH9 पे 3 स्टार निकाल सकते हो तो जिन लोगों को इस क्लैन के बारे में बता है वो अटेक देख लें जिन लोगों को अटेक में इंटरेस्ट नहीं है वो इस क्लैन को देख लें ठीक है तो चोलोग आईज यार वीडियो को स्टार्ट करते हैं तो आफ लोग यहां पर देख सकते हो क्लैन का नाम है Winter Galaxy तो काफी साई क्लैन है यार ये अगर आप लोग देखोगे कि यार मैंने कभी अभी तक ऐसा कोई क्लैन नहीं देखा है वैसे काफी लोग ने आप मेंसे देखा होगा इस क्लैन को पर अच्छी बात है यार मैं दूसरी चीज मैं इसमें यह चीज दिखाना चाता हूं कि इस वाले बंदे ने जो इनका में जिसका में अकाउंट है इसने यहां पर वर्ल्ट रिकॉर्ड बना रखा है 5307 इसका बेस्ट है पुशिंग में तो मैंने तो नहीं देखा है अभी तक कोई टीएच एट वाले ने इतनी ट्रॉफी पुशिंग करियो शेकिंड चीज गाइस जो इसमें यूनिक चीज है ने इस क्लैन में वह अभी तक शा 4399 तो गाइस ऐसा कैसे हो सकते हैं मतलब 333 विलेज 33 account से से मतलब recoveryos जो की से बैचे पुशिंग में यूनका best है कि इस वाले account से कोई दूसरा base मिला हो तो मुझे लगता है कि यार थोड़ा सा कुछ है इसमें गड़वड पर अगर आप लोगों को पता है इसके बारे में जो ये trick कैसे इसकी trick है तो वो मुझे आप लोग comment section में बता सकते हो क्योंकि आप ऐसे काफी लोगों को पता होगा मुझे नहीं पता है तो फिर भी यार बहुत बड़ी बात है इसने अगर इसने अपने main account पुशिंग करी है और बाकी account से भी इतना तगड़ा पुशिंग किया है तो वो बहुत ही बड़ा achievement है गाईस तो गाईस यार यहार यहार आप देख सकते हो आप लोग यह TH8 की पुशिंग आर्मी है गोवाइप आर्मी आप लोग यूज़ कर सकते हो और गोवैल या गोवाइप यह एक आर्मी है तीन आर्मी तो आप लोग इनको पुशिंग आर्मी के लिए यूज कर सकते हो गिटी एच नाइन और टैन पे टाउन होलेट की इस वाल यार में से दूश्टार निकालना इजी हो जाता है मैंने भी ट्राइ किया यार अपने टाइम पे तो यहाँ पे इसने एक चीज़ आप मत करना कभी कि अगर आप तीन पेका ले गए हो तो एक पेका को यार थोड़ा भार करना मतलब डिपलॉय अगर आप करना चाते हो एक पेका को तो भार पे करना कलेक्टर की साइड और उसके पीछे कुछ तीन चार विजर्ट्स आप लोग ड्रॉप कर देना उससे क्या होगा कि वह आउटर का जितना भी डिफैंस है ना वह क्लीन अप करता वह चलेगा और डिस्रक्शन भी बढ़ा देगा तो परसंटीज भी मिल का अगर आप भार चोड़ो और उसके पीछे विजर्ट्स ड्रॉप करोगे तो आपको हेल्प मिल जाएगा बाकि आप लोग अटेक में देख सकते हो एक्स बोज अभी हाप लगे वे हैं जाइंट को किल करने में बाकि हाँ अगर आप सीसी में वेल कैरी और या एक पैका मै इसने वैसे लूट काफी अच्छी मिलिया इसको और दूसरी चीजी इसका स्पेल टाइमिंग बहुत अच्छा है गाईस अगर मैं भी यहां पर होता अगर मैं भी यहां पर होता गाईस तो मैं भी यहां पर जोश जोश में यहां पर अपने सारे के सारी स्पेल्स को ड्रॉप कर देता वह लेकिन इसने अभी भी जहां तक आप लोग देख सकते हों कि एक्स बोज अभी भी मतलब लगे वे हैं मतलब उस पर पूरा टेक डाउ का यूज नहीं किया यह जी बहुत अच्छी थी इसमें और बहुत ही सही टाइमिंग पर फिक्स टाइमिंग पर उसने यूज किया तो गाइस पस आज वाली वीडियो में बस इतना ही था और पुशिंग आर्मी के बारे में बताना था और वह सेकिन वाला जो प्लैन था को सब्सक्राइब करना मैं ऐसे लिए लाता रहता हूं तो गाइस मैं मिलूंगा आपको नेक्स वीडियो में गाइस तब तक के लिए बाइबाइबाइबाइबाइब हुआ है